नमस्कार, मैं आस्था जोशी और आप देख रहे हैं the Lokniti channel. तो आइए आज की ताज़ा खबरों पर हम नजर डालते हैं। आईपीएस अजयपाल शर्मा ने बलात्कारी को दौड़ाकर मारी गोली, सोशल मीडिया पर हो रही सराहना। पुलिस अधीक्षक अजय पाल ने छह साल की मासूम के हत्यारे और बलात्कारी नाजिल को मुठभेड़ में गोली मारकर गिरफ्तार कर लिया है। रामपुर के कप्तान के इस कदम से सोशल मीडिया पर उनकी काफी सराहना हो रही है। एनकाउंटर स्पेशलिस्ट कहे जाने वाले अजयपाल शर्मा के इस कदम की खूब सराहना हो रही है। सोशल मीडिया पर कहा जा रहा है कि अजयपाल शर्मा ने बलात्कारी को दौड़ाकर गोली मारी। सोशल मीडिया पर लोग उन्हें भगवान कह रहे हैं तो कोई सिंघम का दर्जा दे रहा है, तो कोई उनके इस कदम की सराहना करते हुए नहीं थक रहा है। दरअसल यूपी के तेज तर्रार आईपीएस अजयपाल शर्मा एनकाउंटर स्पेशलिस्ट हैं और शामली में रहकर भी उनने कई अपराधियों का एनकाउंटर किया है। अजयपाल शर्मा योगी के चहेते अफसरों में से एक हैं। शामली में बदमाशों को गले में तख्ती पहनकर सरेंडर करने को मजबूर करने वाले आईपीएस अजयपाल फिर से सुर्खियों में हैं। इस बार उनकी सुर्खियों में रहने का कारण रामपुर में एक बलात्कारी को गोली मारना है। छह साल की बच्ची की हत्या और बलात्कार के आरोप में फरार चल रहे अपराधी नाजिल की सिविल लाइंस इलाके में पुलिस से मुठभेड़ हो गई थी। पुलिस को देखते ही अपराधी ने पुलिस पर फायर करना शुरू कर दिया। जवाब में पुलिस ने अपराधी को तीन गोलियां मारी। अपराधी नाजिल अभी hospital में भर्ती हैं। पुलिस कप्तान अजयपाल शर्मा ने बताया कि लगभग पैंतालीस दिन पहले एक बच्ची गायब हो गई थी। शनिवार को उसका शव मिला जो पूरी तरह गल चुका था। परिजनों ने बच्ची के साथ दुष्कर्म और हत्या होने का मामला दर्ज कराया था। मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने आरोपी को घेर लिया। पुलिस से घिरा जानकर आरोपी ने फायर किया था, जिसका जवाब दिया गया। ये मुकदमा सात मई को दर्ज कराया गया था। घायल बलात्कारी को जिला अस्पताल के बाद हायर सेंटर रेफर कर दिया गया, जहां उसका इलाज किया जा रहा है। वहीं सोशल मीडिया पर अजय पाल को सुपरमैन का दर्जा दिया जा रहा है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.